यानि नारी शक्तन बंदन अजीनियम तूजिरो टूथरी तो सतन में पुर उस्ताफित करने की अनमती दी जाए 33% सीटे नेशनल कैपिटल टेरिटिव अब जली के लिए महिलाओं के लिए रिजर्व होगी जो प्रावदान पहले से है उसी में हम 33% माईलाओं के आरेक्शन की बात कर रहे हैं वो ससक्ती करण भी करेगा और माईलाओं का उठान भी करेगा और यह दिशा भी देगा इसलिए मैं इसकी अनमती थाता हूं आपसे अन्य अर्जुन नेकवाल जी तन्यवाद अद्यक्स मोदे मैं परस्ताव करता हूं कि भारत के समिधान का और संसोधन करने वाले दा कांस्ट्यूशन 128 अमेंडमेंट बिल 2023 यानि नारी शक्तन बंदन अजीरियम 2023 वो सदन में पूरु सापिट करने की अनमती दी जाए मैं बोलना भी चाता हूं सकता हूं सप्लिमेंटरी विजन्स रड़े के बिल्को अप्लोड कर दिया गया है नई टेक्नोलोजी है संसद की और नई टेक्नोलोजी में आप इसमें देख लेकिए बिल्को अप्लोड कर दिया है मैं बोलना चाता हूं अधाग्सी नई टेक्नोलोजी है संसद में आप इसको चलाईए इसमें बिल्लोड कर दिया गया है अप बिल्को अप्लोड कर दिया गया है मैं बोलना चाता हूं अदेग जी फित कुछ बोलना चाता हूं अदेग जी मैं अत्यक्जी बोलना चाहता हूं मैं आपका आप बाहर परक्शकरते हैं आपने यह अफलोड है अपलोड है साप मतां जेत करने को अपलोड है आप इसमें अफलोड है मैं अदयक्जी मैं का आप जोचविशन 128 Amendment Bill 2023 के समंद में कुछ तच्छे सर्दन के समक्स रखना चाता हूँ ये हैला सशक्तिकरण से समंद इस Bill है इस Bill के माज़यम से हम Article 239A, 330A, 332A और 334A इसमें संसोतन कर रहे हैं समिधान में अध्यक जी 239A के माज़यम से 33% सीट है National Capital Territory of Delhi के लिए महिलाओं के लिए रिजर्व होगी Article 331A के माज़यम से Reservation of Seats or SCSD in House of People है, मैं आपको बता रहा हूँ कौन से उसमें है Article 332A I would like to clear them sir, it is already uploaded sir, supplementary message, it is already uploaded sir, we are, we are, we are able to see it, we are able to, why they are not able to, whether they are opposing the resolution bill, let them clarify sir, it is there sir, let them understand sir, it is already there, ये तो है sir, already, मेरे अभी जो इदर रखा है, tab, ये tab में आ रहा है, you please, you please try to understand the technology, हम आज भारत में Digital India के बात करे, चेक करा दो कर दो गवराव जी, चेक करा दो खुर्पिया, प्लीज चेक करिए, प्लीज चेक पिश्रिघ्र निस्टो डवरो, अपके डिजिकल सॉंसोल में, SME's में भी है, ये मेरी स्कीन पर दिखना है, तो आप सब की स्कीन पर दिखना है, आप के एक बिल है महिला सक्षक्तिकरन से समंतित पाइतो पूर अधीरणित नीजी सुनिए दो मिनटे जुनिए मैं वो ही बोल रहा हूँ अद्दक जी दा कांस्टूशन 128 अमेंडमेंट बिल 2023 इस वेरी इंपोर्टेंट अमेंडमेंड इस वेरी इंपोर्टेंट बिल अधिरंजनी सुनिये थोड़ा आर्टिकल 239AA हम इसमें इंसेट कर रहे हैं जिसके मादियम से 33% महिलाओं को रिजर्वेशन मिलेगा किसमें ता नेशनल कैपिटल टेरिटरी अब डेली उसके बाद हम आर्टिकल 230A में अमेंडमेंडमेंट कर रहे हैं जिसके मादियम से लोग सभा में रिजर्वेशन आप सीट्स वार उसी में हम 33% महिलाओं के आरेक्षन की बात कर रहे हैं एक आर्टिकल 232 है जिसमें दिया वाइर इसमें असेम्मली के लिए उसमें भी State Legislative Assembly में 33% महिलाओं के लिए आरेक्षन की ववस्ता कर रहे हैं यह बहुत important विल है और फिर Article 334A में एक नया हम कलॉज जोड रहे हैं जिसके माध्यम से इस महिला Reservation की जो अबदी होगी वो 15 साल के लिए होगी उसकी यह बढ़ाना होगा तो संसत इसको अधिकार होगा वो बढ़ाने का मैं इसके माध्यम से कहना चाहता हूँ आपको एक समझाना चाहता हूँ दिरजन जी अभी जैसे 543 नमबर है इसमें बालु जी यू कैन शीन दा सप्लिमेंटरी लिस्ट अब दा बिजनेस आज बेल इंट्रोड्यूस हराए के वाल कल बिल पर बिली डिवेट होगी जब आपने विचार रख करना अर्जुन जी बेंगवाल मैं इस बिल के मार्जम से तो परिवर्तन होने वाला वो बता रहा हूं दिरजन जी अभी जैसे 543 हमारी लोगसभा की सीट है जैसे ये बिल पास होगा ये कानून बनेगा उसके बाद वर्तमान में लोगसभा में जो संख्या जो की सबसे दादा है 82 मैलाओं की संख्या है वो 181 हो जाएगी इस कानून के पास होने के बाद कितना क्रांपिकारी कदम हो पुठा रहे हैं आप इसके समर्थन में नहीं हो सबसे पहले सबसे पहले ये बिल राशवा में भी करेंगे हम अब आप सुनिये सुनिये कल्यान की राशवा में भी लाएं देखिए सबसे पहले सबसे पहले ये बिल मैं इतियास बता रहा हूं उसका सबसे पहले ये बिल सेप्टेंबर 96 देव गुडा जी के समय आया वो भी 11 वी लोग सबा में उसके बाद दिसंबर 98 में मानने अटल भीहरी वाजबही की जब सरकार थी तब आया वो 12 वी लोग सबा में उसके बाद दिसंबर 99 में अटल जी की सरकार थी तब फिर आया तेरवी लोगसभा में और ये जिसका जिकर कर रहे है डॉक्टर मन्मोन सिंग जी के समय तो बिल आया वो लोगसभा में नहीं आया वो आया मई 2008 में राज्यसभा यहीं यहां से सडियंत्र की बू आती है और राज्यसभा में आने के बाद ये डिपार्मेंट रिलेटेड इस्टेंडी कमिटी में गया और वहां ये बिल जब रिपोर्ट आई तो मार्ट 2010 में 9 मार्ट 2010 में राज्यसभा ने इसको पास किया उस 100 लोक सबाद जैसे भंग हुई अध्यक्जी पंदरबी लोक सबाद जैसे भंग हुई 18 माई 2000 सब्डा को ये बी लेप्स हो गया और इन लोगा ने पारिज ने किया कन्स्ट्टुूशन का प्रविजन पठना बताता हूँ अधी रंजन के लिए अभी अभी सुनिया है आप इसके बाद इसके बाद इसके बाद मैं मैं अधिर्जांदी देखिए आर्टिकल बंगिर सेवन अरे सुनो तो सही मैं अधिर्जांदी इसके बिलके प्रावधान में मैं देखिए आज नई संसद के पट्रल पर इस नारी सक्ति वंदन विजेग दोजार तेश को प्रस्तूप करते वे मुझे आपार हर्ष और घर्वक की अनुमुति हो रही है अधिये सदन नारी सक्ति को लोग सबाव राजे सबाव में 33% बागज जैने का साक्सी बनेगा बारत के यससवी प्रदान मंतरी श्री नरेंदर मोदी जी की सोथ हमेशा से नारी को सक्ति सोरूपा मानने में की रही है और मानिने प्रदान मंत्री जी के नहतुरत में देश में आद वूमन डवलोपेंट से वूमन लेड डवलोपेंट के और तेजी से कदम बढ़ा रहा देश अधर चेतर में चाहे वो अंत्रीक्स हो, सेमा हो, प्लिस हो, खेल जगत हो, दिमिता हो, बुर्शाई हो, साइति हो, कलाओ, मैला है प्रबाव साली नहतुरत करके देश तो गोरवाइंट कर रही है आज हम प्रदानमंतिरी मोदी जी के नहतुरत में नारी सक्ती बंदन विदेख परसुप कर सचैर्थ हमें नारी सक्ती को उनका इजिकार देने जा रहे है अध्यक्ष मोदे हमारी संस्क्रति में नारी को सदेव से सक्ति शरूपा माना गया है हमारे स्लोकों में भी कया गया है यादेवी सर्व भूतेशू शक्ति रूपेन संसिता नमस्तेश नमस्ते नमस्ते नमोनमे अध्यक्स मोदे में इस अउसरत पर भारत के समिधान निर्माता बाबा साब भीमरा वमोल्ड कर का एक कोट आपके समझ प्रस्तूत करना चाहता आप किसी समाज के उत्थान की प्रगति कैसे नापते हो वाट इस दा पैरामिटर कि यह समाज या देश यह राष्ट उन्निती कर रहा है तो बाबा साब ने कोट कहा था उसको मैं कोट अनकोट कह रहा हूँ उन्होंने का आई मेजर दा प्रोग्रेस आपे कमुनिटी बाइ समझता हूँ कि वो समाज को राष्ट प्रगति कर रहा है यह बाबा साब ने कहा था अधेक्स मौदे मैं असर पर भारत के समिधान के शिल्पकार बाबा साब भीम्रा अमेट गर्दी को इसलिए भी याद करना चाहता हूँ कि 25 नौबर 1949 को बाबा साब ने कहा था इसी नहीं होगी इसको कौन दूर करेगा आने वाड़े सरकारों का यह इसका काम होगा लेकिन यह नहीं कर पाए जो सरकार आई लेकिन जब प्रदानमंतरी मोदी जी आये 2000 सब्दा में तो जंतन अकाउंट आया एक मैला के अकाउंट एक के अकाउंट नहीं यह ऐसा मानता थी अ एक के घर भिजली एक के घर भिजली नहीं एक के घर गैस एक के घर गैस नहीं एक के घर नल से जल और एक के घर नल से अनुआ जल नहीं और मुद्रा योजना में भी जैसे अब प्रदानमंतरी ने जिक्र किया इस्टेंड अप इंडिया में भी एक लाग से दस क्रोट तक क समानता दूर करने का काम अगर किसी ने किया है तो प्रदान मंतरी नरेंदर मोधी जी ने किया है इसलिए ये मैलाओं को ससक्ती करण भी करेगा और मैलाओं का उठान भी करेगा और ये दिशाबी देगा इसलिए मैं इसकी अन्मतित आता हूं आपसे ये नारी सक्ती बंदन भ भारत के विकास में नारी सक्ति की भूबीका को निधारित करने वाला होगा तू जीरो फॉर सेवन तक के अमर्तकाल में विक्षित भारत के निर्माण में मील का पत्तर साबित होगा मैला सत्सक्तिकरण में वूमन लेड डवुलपेंट को नई दिशा देने वाला होगा नए भारत के निर्मान में एत्यासीग महिला नहतुरत को पैचान देनाने वाला होगा संपूर्ण विश्व के लिए प्रेड़ना दाल देने वाला यह सिद्ध होगा इसलिए मैं आप शे अनमती चाता हूं कि इस विद्यव को पुरस्तापित करने की अनमती प्रदान की जाए जो सदस इसके पक्ष में हां कहें जो सदस रोज में ना कहें मेरे विचार में निंडे हांवालों के पक्षवां मान्यमंती जी अब विद्यव को पुरस्तापित करें सभा पटल पर रखे जाने वाले पत्र आईटर नंबर वान श्रीक्रेम रिजू जी आपके अनुबती से में लोग सभा में आज के कारे सुची में मेरे नाम के समुक उल्ले खित प्रतिविक बिज्यान मंत्रालाई से संबंद प्रपत्र सदन के पतल पर रखता हूँ आएटर नंबर तू से फ्र पंका चोडी जी जो होता है मैं आज की कारसुची में मसंख जो पर मेरे नाम के सामने वारडित exhausted आपके मतीशे से सदन के बडल पर रखता हूँ नंबर थ्री मास सचीव आईटर नंबर थ्री मास सचीव अबाना के ग्वार्ट पार्लामकी एफ नारें नारे फिल्स लिज्दों फिल्स इनली प्राफे साध़ एंधार रावाला है